कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए भारत के 30 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में lockdown कर दिया गया है। इन राज्यों के 548 जिलों में lockdown का आदेश दिया गया है। वहीं पंजाब और महाराष्ट्र में भी lockdown के बाद curfew भी लगा दिया गया है। इससे पहले दिल्ली में lockdown के तहत लोगों को सख्त नियमों का पालन करने के आदेश दिए गए थे। सरकार सरकार का कहना है कि lockdown और curfew की मदद से सोशल डिस्टेंसिंग में मदद मिलेगी। लोग अपने घरों में रहेंगे और वायरस के संक्रमण को फैलने से रोका जा सकेगा। लेकिन lockdown के दौरान भी देखा गया कि कई लोग बाहर निकले और सड़कों पर घूमते हुए दिखे। इसके बाद curfew लगाने का कदम उठाया गया। इस दौरान lockdown और curfew को लेकर लोगों में उलझन देखी जा रही है। Lockdown क्योंकि एक नई प्रक्रिया है तो उसको नियम समझने में परेशानी आ रहे हैं। ऐसे में हम जानते हैं कि दोनों में क्या अंतर है। तो पहले हम जानते हैं कि lockdown क्या होता है। Lockdown को महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत लागू किया जाता है। यह अधिनियम पूरे भारत पर लागू होता है। इस अधिनियम का इस्तेमाल किसी विकराल समस्या के दौरान होता है, जब केंद्र या राज्य सरकार को ये विश्वास हो जाए कि कोई संकट या बीमारी देश या राज्य में आ चुकी है और सभी नागरिकों तक पहुँच रही है, तो देश व राज्य दोनों इस अधिनियम को लागू कर सकते हैं। इस अधिनियम की धारा दो राज्य सरकार को कुछ शक्तियाँ प्रदान करती है। इसके तहत केंद्र और राज्य सरकारें बीमारी की रोकथाम के लिए अस्थायी नियम बना सकती है। सरकारें ऐसे सभी नियम बना सकती हैं जो बीमारी की रोकथाम में कारगर साबित हो सकती है। इसी नियम के तहत सभी राज्यों में lockdown का आदेश दिया गया है। Lockdown एक प्रशासनिक आदेश होता है जो किसी आपदा के समय सरकारी तौर पर लागू किया जाता है। इसमें लोगों से घर में रहने का आह्वान और अनुरोध किया जाता है। इसमें ज़रूरी सेवाओं के अलावा सारी सेवाएं बंद कर दी जाती है। दफ्तर, दुकानें, फैक्ट्रियाँ और परिवहन सुविधा सब बंद कर दी जाती है। जहाँ संभव हो वहाँ कर्मचारी से घर के काम करने के लिए कहा जाता है। Lockdown में सज़ा का प्रावधान होना ज़रूरी नहीं है। एक तरह से lockdown को बिना सज़ा के प्रावधान वाला curfew कहा जाता है। अगर लोग इसमें बाहर निकलते हैं तो पुलिस उन्हें सिर्फ समझाकर वापस भेज सकती है, उन्हें जेल या जुर्माना नहीं हो सकता। हालांकि सरकार lockdown में भी सख्ती कर सकती है। तो अभी हम जानेंगे कि curfew क्या होता है। तो curfew के बारे में, curfew एक दंड प्रक्रिया संहिता यानी कि सीआरपीसी की dhara 144 के तहत लगाया जाता है। इस धारा को लागू करने के लिए मजिस्ट्रेट एक नोटिफिकेशन जारी करता है। जिस जगह भी ये धारा लगाई जाती है वहाँ चार या उससे ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। अगर पूरे राज्य में व्यवस्था लागू है तो पूरे राज्य में चार या उससे ज़्यादा लोग एकत्र नहीं हो सकते। अक्सर इस कानून का उपयोग विरोध प्रदर्शन और दंगों के दौरान कानून व्यवस्था बिगड़ने से रोकने के लिए किया जाता है। हाल ही में सीएए के विरोध में हुए प्रदर्शनों और दंगों के दौरान हालात काबू करने के लिए भी कई जगहों पर dhara 144 लगाई गई थी। Curfew में ज़रूरी सेवाओं जैसे पुलिस, अग्निशमन, मेडिकल, पैरामेडिकल आदि सुविधाएं खुली रहती है और नॉर्मल बिजली, ग्रोसरी और दूध आदि की दुकानें भी खुली रहती है। अगर कोई dhara 144 को तोड़ता है तो dhara 188 के तहत उसमें चार महीने की कैद या जुर्माना या दोनों की सज़ा हो सकती है। इसलिए इसके अलावा गैर ज़रूरी काम के लिए आप गाड़ियाँ भी बाहर नहीं निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। वीडियो में आपने जाना कि lockdown और curfew में क्या अंतर होता है। तो अगर हम ब्रीफ में समझें तो lockdown में लोगों से एक curfew के तरह ही होता है, लेकिन उसमें सज़ा का प्रावधान नहीं होता है, जबकि curfew में सज़ा का प्रावधान भी होता है और dhara 144 लगा दी जाती है। तो ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक।